दोस्तों, इंसान कभी दर्द के मारे तो कभी भावनाओं की वजह से रोने लगता है। कई लोग तो खुशी के मारे भी रोने लगते हैं। भले ही इंसान की वजह कोई भी हो रोने की, लेकिन हर बार एक बात कॉमन रहती है कि रोते समय आंखों में आंसू आने लगते हैं। चाहे कोई भी व्यक्ति रोए और किसी भी वजह से रोए, लेकिन अधिकतर लोगों के रोते समय आंखों में आंसू आने लगते हैं। कई बार रोते भी नहीं हैं तो भी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अब ये सवाल है कि आखिर रोने का और आपकी भावनाओं का आंसुओं से क्या कनेक्शन है? कभी आपने सोचा है कि आखिर रोते समय आंखों में आंसू क्यों आते हैं और आंसू आने की अहम वजह क्या होती है? आखिर आपकी भावना और आंसुओं के बीच क्या कनेक्शन है? तो आज की वीडियो में दोस्तों हम इसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं कि आंसू की कई तरह के आंसू होते हैं। एक आंसू तो एलर्जी होने पर, कोई इन्फेक्शन या कोई दिक्कत होने पर आते हैं। इन इन्फेक्शन को वाटरी आइज कहते हैं और ये आंखों में कोई ना कोई दिक्कत होने की वजह से आते हैं। इसके अलावा एक दूसरे आंसू होते हैं जो तेज हवा की वजह से, मौसम आदि की वजह से आंखों में आते हैं। लेकिन एक तीसरे तरह के भी आंसू होते हैं जिनका कारण रोने से जुड़ा हुआ है। अब बात है कि रोने पर आखिर में आंसू आते ही क्यों हैं। दोस्तों, जब भी हम किसी भी भावना के एक्सट्रीम पर पहुंच जाते हैं तो हमारी आंखों में आंसू छलक जाते हैं। इसका कारण यह है कि जब भी आप कोई जब भी कोई व्यक्ति इमोशनल होता है, फिर किसी भी भावना के एक्सट्रीम पर होता है, तो शरीर में कई तरह की प्रतिक्रियाएं होती है। यह खुशी के वक्त भी होती है और दुख के वक्त भी। इसमें शरीर में कई तरह के हार्मोनल चेंज होते हैं जिससे एड्रेनल लेवल में बदलाव आदि शामिल है। ऐसे में इन हार्मोन्स में होने वाले बदलाव से आंखों पर असर होता है और इसका आंखों से सीधा कनेक्शन होता है। इस वजह से आंखों में सीक्रिएशन होता है और इससे आंखों में पानी आने लगता है और ये कई इमोशंस की वजह से होता है। अधिकतर इमोशन ऐसे ही शरीर पर असर डालते हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अगर किसी इमोशन के ज़्यादा होने पर आप रो देते हैं तो ये आपके शरीर के लिए अच्छा होता है। इससे न सिर्फ आंख बल्कि मानसिक स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। अब बात है कि प्याज भी हम जब काटते हैं तो प्याज काटते समय आंसू क्यों आते हैं? आंखों में आंसू आने की सबसे बड़ी वजह है प्याज में मौजूद केमिकल। इसे सिनप्रोपेंथियल एस ऑक्साइड कहा जाता है। जब प्याज को काटा जाता है तो इसमें मौजूद ये केमिकल आंखों में मौजूद लेक्राइमल ग्लैंड को उत्तेजित करता है और इस कारण आंखों में आंसू गिरने लगते हैं। अगर आप चाहते हैं कि प्याज काटते समय आंसू न आए तो इसके लिए आपको काटने का तरीका बदलना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।